नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पीईटी 2023 की परीक्षा के लिए सामान्य जागरूकता के इम्पोर्टेंट टॉपिक को जो हम कवर कर रहे हैं, उसमें हमने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। पहला हमारा जो वीडियो था उसमें हमने विश्व के प्रमुख संगठन और उनके मुख्यालय को कवर किया था। आज हमारा यह दूसरा वीडियो है, इसमें आज हम कवर करने वाले हैं भारतीय अनुसंधान संगठनों को। जो भी इम्पोर्टेंट भारतीय अनुसंधान संस्थान और संगठन है उनको हम आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। यह आपका जो टॉपिक है आपके पीईटी के सिलेबस में मेंशन है जनरल अवेयरनेस वाले सेक्शन में, तो इसको आप बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिएगा। टोटल जनरल अवेयरनेस से जीए से आपके 10 नंबर के प्रश्न पीईटी के परीक्षा में पूछे जाएंगे। यहाँ पे आपका सिलेबस सामने दिख रहा है, ये आपका पीईटी 2023 का सिलेबस है, जिसमें से हमने विश्व संगठन एवं उनके मुख्यालय को कवर कर दिया है और आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय अनुसंधान संगठन को। तो आज आप, आप आपका यह जो टॉपिक है यह कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो एक तरफ आपको इम्पोर्टेंट संगठन और संस्थान मिलेंगे और दूसरी तरफ उनकी लोकेशन मिलेगी, उनका मुख्यालय कहाँ पर है। तो राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र आपको मिलेगा हरियाणा के गुरुग्राम में। राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा हैदराबाद में। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान आपको उत्तर प्रदेश के कानपुर में मिलेगा। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान आपको कानपुर उत्तर प्रदेश में मिलेगा। इसके अलावा आपका भारतीय मौसम विज्ञान विभाग जो है यह नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसके बाद भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का हेडक्वार्टर भी आपको नई दिल्ली में मिलेगा। इसके अलावा केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान का भी हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में मिलेगा। तो ये तीन इंपॉर्टेंट संस्थान हैं और जिनके हेडक्वार्टर आपको नई दिल्ली में याद रखने हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग हो गया, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद हो गया, केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, इन तीनों का मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में है। इसके बाद भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान आपको भोपाल में मिलेगा। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान आपको लखनऊ में मिलेगा। इसके बाद राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान कहाँ पर लोकेटेड है? तो यह नई दिल्ली में लोकेटेड है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद आपका केंद्रीय कांच व सिरामिक अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो कोलकाता में, याद रखिएगा आप, केंद्रीय कांच व सिरामिक अनुसंधान संस्थान आपका कोलकाता में लोकेटेड है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग आपको देहरादून में मिलेगा। राष्ट्रीय दृष्टि दिव्यांगजन सशक्तिकरण संस्थान आपको देहरादून में मिलेगा। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान भी आपका देहरादून में। तो ये तीनों जो है संस्थान आपके देहरादून में लोकेटेड हैं। इसके बाद भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग आपको नई दिल्ली में मिलेगा। भारतीय विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान आपको लखनऊ में मिलेगा। राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान भी आपका लखनऊ में। तो ये दो इंपॉर्टेंट संस्थान आपके लखनऊ में जो प्रीवियस ईयर की परीक्षा में पूछे भी गए हैं। और भारतीय विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान और राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, ये दोनों आपको मिलेंगे लखनऊ में। नई दिल्ली में आपको मिलेगा अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, इसके बाद केंद्रीय एगमार्ग प्रयोगशाला आपको मिलेगा नागपुर में। राष्ट्रीय धातु कर्म प्रयोगशाला आपको मिलेगी झारखंड के जमशेदपुर में। अगला इंपॉर्टेंट संस्थान आपके स्क्रीन पर है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसको हम बार्क के नाम से भी जानते हैं। यह आपको मिलेगा मुंबई के ट्राम्बे में। Tata institute of fundamental research आपको मिलेगा मुंबई में। इंडिया सिक्योरिटी प्रेस कहाँ पर है? तो नासिक महाराष्ट्र में है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा मैसूर में। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान आपको लोकेटेड है कहाँ पर? उत्तराखंड के रुड़की में, याद रखिएगा आप। केंद्रीय यांत्रिकी अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा कहाँ पर? तो नागपुर में। नागपुर कहाँ पर है? तो महाराष्ट्र में है, याद रखिएगा आप। इसके बाद केंद्रीय चावल शोध संस्थान आपको कहाँ पर मिलेगा? तो उड़ीसा के कटक शहर में आपको मिलेगा केंद्रीय चावल शोध संस्थान। Centre for DNA finger printing and diagnostics यह कहाँ पर लोकेटेड है? तो यह आपको मिलेगा हैदराबाद में। इसके बाद भेल का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बेंगलुरु में। भेल मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की यहाँ पे बात हो रही है, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा, मुख्यालय आपको मिलेगा बेंगलोर में। इसके बाद कोशिकी एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र आपको मिलेगा हैदराबाद में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में क्या स्थित है? तो उच्च अक्षांश अनुसंधान प्रयोगशाला जो है आपको जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग गुलमर्ग में देखने को मिल जाएगी। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आपको मिलेगा डीजल लोकोमोटिव वर्क्स, जिसका नाम बदल के अब बनारस कर दिया गया है, तो आप याद रखिएगा। और इसके बाद आपका गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में है। राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान आपको गोवा में देखने को मिल जाएगा। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान हिमाचल प्रदेश के शिमला में स्थित है, याद रखिएगा आप। इसके बाद केंद्रीय रोपण अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? केंद्रीय रोपण फसल अनुसंधान संस्थान, ये आपको केरल के कासरगोड में मिलेगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो केंद्रीय नमक एवं समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान है, यह गुजरात के भावनगर में स्थित है। इसके बाद भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में, तो इम्पॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में जो भी इम्पोर्टेंट संस्थान और संगठन है, इनको कम से कम आप ज़रूर दिमाग में बैठा रखिएगा, क्योंकि यूपी का यह पेपर है, उत्तर प्रदेश का यह पेपर है, तो मैक्सिमम चांस रहते हैं कि उत्तर प्रदेश के जो भी इम्पोर्टेंट संस्थान और संगठन है आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाए। तो जो उत्तर प्रदेश के इम्पोर्टेंट अनुसंधान और संगठन है, कम से कम उनको अपने दिमाग में आप बैठाए जरूर रखिएगा।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। आगे आपका है रमन अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा बेंगलोर में। इसके बाद केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान हरियाणा के करनाल में है। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड, इन दोनों में आप कंफ्यूज मत होइएगा। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर आपका है? तो करनाल में है। वहीं राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड आपका गुजरात के आनंद जिले में है, तो आप याद रखिएगा। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश के राजमुंद्री में। गन्ना प्रजनन संस्थान आपको मिलेगा तमिलनाडु के कोयम्बटूर में। वन अनुसंधान संस्थान आपका उत्तराखंड के देहरादून में है। रामकृष्ण मिशन संस्कृति संस्थान आपका कोलकाता में है। और आपका तरल क्रिस्टल शोध केंद्र कहाँ पर है? तो बेंगलोर में अवस्थित है। तो इन अनुसंधान संस्थानों को याद रखिएगा आप। तो इस प्रकार से जो भी इंपॉर्टेंट आपके अनुसंधान संस्थान बन सकते थे उनको हमने कवर कर लिया है। अब इनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को भी आइए देख लेते हैं, जिससे आपका यह जो टॉपिक है पूरी तरह से आज कंप्लीट हो जाएगा। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान अवस्थित है? इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश के झांसी में आपको देखने को मिल जाएगा भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान पर टिड्डी चेतावनी संस्थान अवस्थित है? जो टिड्डी चेतावनी संस्थान है कहाँ पर अवस्थित है, आपसे पूछा जा रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जोधपुर में, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, जोधपुर में। तो इन दो प्रश्नों को आप याद रखिएगा, इन दोनों प्रश्नों के आंसर भी आपके सामने यहाँ पे लिखे गए हैं। अगला प्रश्न है, केंद्रीय रोपण फसल अनुसंधान संस्थान किस जगह पर अवस्थित है? तो यहाँ पे केंद्रीय रोपण फसल अनुसंधान संस्थान की बात हो रही है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा राइट आंसर केरल में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर अवस्थित है? तो राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का मुख्यालय मैंने आपको बताया था गुजरात के आनंद जिले में है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। क्या बता सकते हैं कि राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोनों ही मैंने आपको बताया था पीछे, तो यहाँ पे दोनों के आंसर यहाँ पे लिखे गए हैं, आप देख लीजिए यहाँ पे। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पे केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान की बात हो रही है तो कहाँ पर स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश के शिमला में। कहाँ पर? तो हिमाचल प्रदेश के शिमला में आपको देखने को मिल जाएगा केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में अवस्थित है? उत्तर प्रदेश का जो कानपुर शहर है इसमें कौन सा संस्थान आपको देखने को मिल जाएगा? तो भारतीय चीनी संस्थान, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे जो दिया गया है बिल्कुल सही दिया गया है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। <clears throat> अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र निम्नलिखित में से किस जगह अवस्थित है?
तो राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र आपको मिलेगा त्रिची में, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, <clears throat> राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र निम्नलिखित में से किस जगह पर अवस्थित है? राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र की यहाँ पे बात हो रही है तो इसकी लोकेशन कहाँ पर है? गुरुग्राम में आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, हरियाणा के गुरुग्राम में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान की लोकेशन कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के बरेली शहर के इज्जत नगर में यह आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्था, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा उत्तराखंड के रुड़की में। कहाँ पर? तो उत्तराखंड के रुड़की में यह अवस्थित है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, दिया गया यहाँ पे, केंद्रीय एक मार्ग प्रयोगशाला के बारे में यहाँ पे आपसे बात की गई है। तो केंद्रीय एक मार्ग प्रयोगशाला आपको मिलेगी नागपुर में। कहाँ पर? तो नागपुर में यह अवस्थित है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नागपुर। इसके बाद राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान की लोकेशन भी आपको देखने को मिल जाएगी नागपुर में। नागपुर किस राज्य में स्थित है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि यह जो नागपुर है आपको किस राज्य में देखने को मिलेगा, इसकी लोकेशन आपको बतानी है, कौन से राज्य में यह अवस्थित है। तो दोनों ही प्रश्नों का आंसर क्या हो जाएगा आपका? नागपुर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कोशिकी एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर अवस्थित है? तो कोशिकी एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र आपको देखने को मिल जाएगा हैदराबाद में। कहाँ पर? तो हैदराबाद में। तो इसके बारे में भी आप याद रखिएगा, हैदराबाद में यह जीव विज्ञान केंद्र अवस्थित है। इसके बाद राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो यह आपका गोवा के पणजी में अवस्थित है। कहाँ? तो गोवा के पणजी में यह संस्थान आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है। इस संस्थान का क्या नाम है? तो राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार से जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न कुछ बन सकते थे हमारे भारत के इम्पोर्टेंट संस्थान और संगठनों के, उनको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। तो आज आपका जनरल अवेयरनेस का, सामान्य जागरूकता का दो टॉपिक हमने कंप्लीट कर दिया है। एक आपका विश्व के इम्पोर्टेंट संगठन और उनके मुख्यालय, और आज का सेकेंड वीडियो है जिसका नाम है इस टॉपिक का भारत के प्रमुख संगठन या संस्थान। तो दो वीडियो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.